जय हिंद साथियों, जैसे कि आप लोगों को पता होगा Bihar SSC CGL-3 का कुछ ही दिनों में आपको रिजल्ट आने वाला है और इसका कटअप क्या जाएगा, जो कि बहुत सारे के मन में कन्फ्यूजन, क्योंकि इसका सबसे पहले तो आंसर की जारी नहीं हुआ है, ना आपको क्वेश्चन मिला है, ना ऑफिशियल कोई आंसर की जारी हुआ है, तो कितना कौन बना के आया, क्या क्या करके आया, तो ये तो पता नहीं है। लेकिन एक अनुमानित कटअप जो होता है वो मैं इस, इस वीडियो में बताऊंगा। और जो प्रीवियस ईयर 2015 का कितना कटअप गया था उस अनुसार से आपको लेके चलना होगा। जो भी होता है, जैसे कोई भी एग्ज़ाम भी होता है तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख ले, ज़्यादातर स्टूडेंट उसको फॉलो करते हैं और उसी के अनुसार जो है क्वेश्चन एग्ज़ाम में देखने को मिलता है किस चैप्टर से कैसे पूछा जाता है। वैसे भी कटअप एक तरह से प्रीवियस कटअप देख के ही आगे कटअप तैयार किया जाता है। और इस वीडियो में वही देखेंगे प्रीवियस कटअप कितना गया था और इस बार कटअप क्या जाने वाला है, और एक अनुमान कटअप बता दिया जाएगा। काहे कि कुछ स्टूडेंट का सर्वे हुआ था, मतलब जैसे कि टेलीग्राम पे, यूट्यूब पे पोलिंग करवाया गया था, तो उसमें अच्छा खासा रिस्पॉन्स आया और कितना आया वो सब चीज़ इस वीडियो में बताएंगे। पहले सबसे पहले आपको हम जो कि पिछले साल 2015 में 3600 प्लस समथिंग जो है पोस्ट निकला हुआ था BSSC CGL का, तो उसके बारे में चर्चा करते, उसमें जितना भी देखिए आपको और एक चीज़ हम क्लियर कर दें, जैसे BSSC का जो मेंस का जो रिजल्ट आएगा उसमें आपको जो है सबसे पहला तो पोस्ट वाइज रिजल्ट आएगा आपका, ना कि एक साथ जैसे हर एक पोस्ट का अलग-अलग रिजल्ट आएगा। वो चीज़ इस वीडियो में देखने को मिलेगा, आपको समझ में आ जाएगा किस, जैसे उसमें आपको बताया होगा कि साइंस, साइंस में केमिस्ट्री हो, मैथ हो, ये सब चीज़ के बारे में उसमें बताया गया होगा कि इससे ये पोस्ट है, उसके लिए वो पोस्ट है, एलिजिबल है। तो आज आपको हम सारे पोस्ट वाइज हम कटअप बताएंगे कितना गया था पिछले साल। उसके बाद आप खुद अनुमान लगा लेंगे इस बार कितना जाने वाला, आप खुद अनुमान लगा सकते हैं। तो चलिए पिछला बार का कटअप हम लोग देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे सबसे पहला सचिवालय सहायक आता है, तो यहाँ पे देख सकते हैं सचिवालय सहायक का, इसका जो जनरल कैटेगरी का था, जनरल कैटेगरी 432 गया था और बीसी, बीसी का जो 425 गया था, वही एमबीसी मतलब ईबीसी होता है, एमबीसी को ही ईबीसी बोला जाता है, जिसका 410 गया था। ये आपको 150 क्वेश्चन का होता है, 150 क्वेश्चन रहता है, क्वेश्चन संख्या 150 रहता है। और इसका जो 4 नंबर का रहता है, पंद्रह चौके साठ, मतलब 600 नंबर का एग्जाम होता है ये। 600 में से 432 जनरल का गया था और बीसी का 425 गया था, ईबीसी का जिसको हम एमबीसी बोलते हैं उसका 410 गया था और एससी का 380 गया था, एसटी का तीन सौ उन्यासी गया था। वो डब्ल्यू बी सी इसका इसका लगभग आपको मतलब वोमेन महिला का तीन सौ तिरानवे गया था। ये रहा आपको सचिवालय सहायक का। उसी तरह आप देखेंगे कि आपूर्ति निरीक्षक, इसका जो कटअप गया था चार सौ छब्बीस गया था जनरल का, और बीसी का गया था चार सौ चौबीस गया था, एमबीसी का चार सौ सात गया था, एससी का चार सौ तिहत्तर गया था, एसटी का चार सौ बहत्तर गया था, डब्ल्यूबीसी का तीन सौ छियासी गया था। ये रहा आपूर्ति निरीक्षक का। ऐसे इसमें भी ये सारा पोस्ट है जो कि दो हज़ार बाईस और तेईस में एग्जाम हुआ है S S C C G L three, B S S C C G L three का, उसमें भी ये सारा पोस्ट है। तो उसका भी इसी तरह कटअप आने वाला है। ऐसा नहीं कि एक साथ कटअप दे दिया, मान के चलिए साढ़े तीन सौ उठाया, साढ़े तीन सौ सबको दे दिया, ऐसा नहीं होगा। हर एक पोस्ट वाइज आप लोग को कटअप देखने को मिलेगा इस वैकेंसी में भी। जैसे बिहार एस आई में होता है, सार्जेंट का अलग पोस्ट होता है, कटअप होता है, एस आई का अलग होता है, और जेल सुप्रिटेंडेंट, जेल सुप्रिटेंडेंट का जो होता है पोस्ट होता है उसका अलग होता है। और इसमें देखेंगे अंचल निरीक्षक, इसका भी चार सौ बीस गया है जनरल का, बीसी का ये। इसमें देख सकते हैं सारा कटअप इसमें दिया हुआ है, उतना बोलेंगे तो वीडियो लंबा हो जाएगा। वैसे प्रखंड एस टी एस सी कल्याण पदाधिकारी, इसमें भी देख सकते हैं चार सौ बीस। लेकिन यहाँ पे आपको एक चीज़ देखने को मिलेगा, सबसे ज़्यादा जो कटअप गया है सचिवालय सहायक का गया है। इसमें देख सकते हैं जो कि और सबका कटअप यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा चार सौ छब्बीस है, बीस है, उन्नीस है, अठारह है, सोलह है। लेकिन आपको सचिवालय सहायक का सबसे ज़्यादा, अगर सचिवालय सहायक का पोस्ट लेना है तो मेहनत थोड़ा ज़्यादा करना होगा। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं उद्योग विस्तार पदाधिकारी, इसका चार सौ उन्नीस गया है जनरल का, ई बी सी का, हाँ बी सी का चार सौ सोलह गया है। ये सब कटअप है। आप बोलेंगे महिला का, महिला का जो है सात आठ नंबर कम है। वो अगर पीडीएफ जोड़ते तो बहुत सारा टाइमिंग का भी वीडियो बहुत बड़ा हो जाता है, इसलिए आपको एक बोर्ड पे जो है लिख के प्रॉपर तरीका से आपको समझा देंगे पिछले साल कितना कटअप गया था और इस बार कितना कटअप जाने की संभावना है। हाँ, बोर्ड पे आपको एक्सप्लेन करके समझा दिया जाएगा ताकि आप लोग के माइंड में ये ना रहे कि कितना कहाँ कटअप जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे जो कम कटअप किया था लेखापाल का गया था। यहाँ पे देख सकते हैं जो कि जनरल का चार सौ दस, बी सी का चार सौ दस, तीन सौ चौरानवे, ई बी सी का, एस सी तीन सौ इक्यानवे और तीन सौ पचास, तीन सौ इकसठ, ठीक है।
ये रहा लेखापाल सबसे कम कटअप, मतलब जैसे पोस्ट होता है ना, पोस्ट के हिसाब से सबसे जो कम मतलब लेवल, सबसे नीचे लेवल का पोस्ट है लेखापाल है, तो उसका कटअप 410 गया था। इस अनुसार से आप लोग कटअप देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, आप लोग को आसानी होगा किस कैटेगरी मतलब किस पोस्ट पे कितना नंबर की ज़रूरत है अभी के टाइम। ये तो 2015 का है, 2015 वाला है जो कि 3600 पोस्ट निकलल था तभी। अभी जितने भी लड़का है सारे लड़का भी तैयारी करते हैं और सभी आ, मतलब जैसे कि इसमें देखिएगा कि एग्ज़ाम कैंसिल हुआ है, उसका भी कुछ ना कुछ असर पड़ेगा। आ, जो भी तैयारी नहीं किएंगे वो अपना हंड्रेड परसेंट लगा के तैयारी करके दोबारा जो एग्ज़ाम पाँच मार्च को हुआ उसमें पहुँचे थे। तो ज़्यादातर आपको रिजल्ट जो देखिएगा पाँच मार्च से देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं कि नॉर्मलाइज किया जाएगा, ये तो मुझे पता नहीं है जो भी हो, लेकिन सबसे ज़्यादा आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा जो कि फर्स्ट शिफ्ट जो कि कैंसिल हुआ पाँच मार्च को हुआ, उससे देखने को मिलेगा। और ये रहा आपका जो ऑफिशियल कटअप है, ये रहा। और आपको हम बता दें, अगर आपके पास 105 प्लस नंबर आ रहा है तो आराम से आप लोग मेंस का तैयारी कीजिए। अब टारगेट बनाए इस कटअप को पार करना है, 440 प्लस का टारगेट रखिए, तभी आप आ, अच्छा पोस्ट ले सकते हैं bssc में, 440 450 का, क्योंकि 600 का एग्ज़ाम है। लगभग आपको चार सौ सॉरी एक सौ पैंतीस से चालीस के बीच में जो रहना होगा, क्वेश्चन सही करना होगा, तभी आपको एक अच्छा पोस्ट, मनचाहा पोस्ट मिल सकता है। तो इसलिए कटअप पे ज़्यादा ध्यान मत दीजिए, ध्यान दीजिए मेंस पेपर पे। मेंस आपको जैसे रिजल्ट देगा मेंस भी ले लिया जाएगा। तो कटअप आप 105 है, कोई भी हाँ, लड़की है, लड़की का 100 लगभग 100 प्लस आ रहा है तो आप लोग आराम से जाए मेंस का तैयारी कीजिए, आँख कान बंद करके मेंस में लगिए, कटअप उटअप के चक्कर में मत पड़िए। हाँ, आपका अगर लग रहा है कि मेरा हो जाएगा अच्छा खासा आप बना कर आए हुए, तो आराम से मेंस का तैयारी कीजिए, कोई तरह का दिक्कत नहीं होने वाला है। और बाद बाकी देखिए रिजल्ट आने जाने का वो वो छोड़ दीजिए, बस तैयारी कीजिए। तैयारी कोई भी चीज़ का तैयारी वो ख़राब नहीं जाता। जैसे ग्रेजुएशन में तो ग्रेजुएशन वाले फॉर्म भरेंगे उसके लिए जैसे एसआई भी आएगा, एसआई में भी वो चीज़ काम कर सकता है। मैथ रीजनिंग नहीं करेगा लेकिन जीके जीएस जो पढ़िएगा वो चीज़ आपको फ़ायदा होगा। तो पढ़ाई कभी घाटा नहीं देता, वो चीज़ आपको फ़ायदा ही होगा। तो आराम से तैयारी कर सकते हैं। फिर सुन रहे कि bssc का कुछ ना कुछ सीट आने वाला है, तो, तो देखिए मतलब ब्लॉक लेवल का, मतलब प्लस टू लेवल का आने वाला है, ठीक है, प्लस टू का। तो हो सकता है आ भी सकता है, लेकिन अभी तो बहुत ज़्यादा पेपरबाजी चल रहा है, तो अभी वैकेंसी पे तो मैं भी विश्वास नहीं करता हूँ वैकेंसी कब आएगी कब नहीं आएगी। लेकिन हाँ, वैकेंसी आएगी और वैकेंसी आने से पहले आप लोग का तैयारी होना बहुत ज़रूरी है। जब तक तैयारी नहीं रहेगा वैकेंसी आने जाने से कोई फ़ायदा नहीं है। पहले आप लोग तैयारी कीजिए, उसके बाद अगर हंड्रेड परसेंट मतलब खुद के लिए हंड्रेड परसेंट जब तक तैयार ना हो जाए तब तक वैकेंसी के बारे में मत सोचिए। वैकेंसी आ ही जाएगा तो आप लोग क्या कर लीजिएगा, पहले आप लोग तैयार होइए। ज़्यादा अभी कटअप के टेंशन में मतलब ये चीज़ मत रहिए। आपको हम कल तीन बजे लगभग वीडियो पोस्ट होगी पूरा जाए मेल फीमेल का, और इस बार कितना कटअप जाने के आप लोग खुद अनुमान लगा लीजिए कितना कटअप जाएगा नहीं जाएगा, और मेंस के लिए आपको प्रॉपर कितना टारगेट रखना है। जब तक कोई चीज़ टारगेट नहीं रखिएगा तब तक अच्छा पोस्ट आपको नहीं मिल सकता है। जैसे अगर बच्चा में आप लोग साइकिल सीखे होंगे तो बताया जाता है कि आगे देखो वहाँ मतलब उस आ, कोई पोल या किसी चीज़ को बताया जाता है तो उसको देखो, टारगेट रखो। तो उसी तरह इसमें भी आपको टारगेट रखना होगा, इतना नंबर मतलब इतना एवरेज में हमको आना है, तो अच्छा पोस्ट लाना है। अगर सचिवालय सहायक बनना है या तो अंचल निरीक्षक बनना है, ये सब बढ़िया पोस्ट है। तो आपको एक टारगेट फिक्स करना होगा कितना नंबर के आसपास हमको रहना है। तो आपको कल पूरा एक बोर्ड के द्वारा हर एक कैटेगरी वाइज और मेल फीमेल दोनों का प्रीवियस ईयर्स का आपको पूरा बताया जाएगा कितना कितना कहाँ कटअप किया है, और उसके बाद एक अनुमानित कटअप भी बताया जाएगा। तो आप लोग चैनल से जुड़े नहीं हैं तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, और BSSC हो, बिहार दरोगा हो, बीपीएससी हो, इस सबसे रिलेटेड आप लोग को वीडियो चाहिए अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो चैनल से जुड़ जाइए और चैनल को शेयर कीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए। हाँ, ज़्यादा कटअप के चक्कर में मत रहिए, अपना पढ़ाई कीजिए। तो फिर से फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।